सुप्रभात छात्रों, मैं हूं आपकी हिंदी की अध्यापिका। मैं आज आप सभी को कक्षा चार का पाठ चार चार पढ़ाने जा रही हूं, जिसका नाम है Hud Hud. यह एक विज्ञान वार्ता है। तो आइए जानें कि इसमें हमें क्या बताया जा रहा है। तो इसमें हमें बताया जा रहा है कि Hud Hud एक पक्षी का नाम था, जबकि ये आज एक सिर्फ पक्षी ही नहीं, यह दहशत और तबाही का नाम बन चुका है। दरअसल जिस तरह नाम से व्यक्ति की पहचान होती है, उसी तरह सुनामी, कैटरीना, सैंडी जैसे तूफान अपने नामों से जाने जाते हैं। तूफानों के नाम रखे जाने की प्रक्रिया बड़ी रोचक है। आम लोगों को तूफान के बारे में जानकारी देने के लिए ज़रूरी था तूफान का नाम होना, क्योंकि अगर किसी चीज़ का नाम हो तो व्यक्ति उसे लंबे समय तक याद रख पाता है। बस इसी तरह शुरू ही चक्रवातों के नामकरण की प्रक्रिया। अध्ययन बताते हैं कि 1950 तक तूफानों का उसके साल के हिसाब से जाना जाता था, जैसे 1946 ए, छियालीस बी, लेकिन 1950 के बाद इन चक्रवातों का स्त्रीलिंग के नाम और उन्नीस सौ उनासी से पुल्लिंग के नाम पर भी रखा जाने लगा। अब आइए जानें कि इस कहानी के माध्यम से वैज्ञानिक हमें विज्ञान की क्या जानकारियाँ देना चाहते हैं। तो दो दिन दो दिनों की बेमौसम बारिश, तूफान और ठंड ठंडक ने पूरे मोहल्ले के बच्चे का बुरा हाल कर दिया था। कोई ना तो स्कूल जा पा रहा था, ना बाहर घूमने फिरने के लिए निकल सकता था। सब अपने घरों में ही सिमटे हुए थे। मम्मी पापा की सख्त हिदायत थी कि जब तक मौसम साफ ना हो जाए तब तक कोई घर से बाहर नहीं निकलेगा। और उससे भी बड़ी आफत थी जब बिजली भी गुल, क्योंकि इतने आंधी तूफान और बेमौसम बारिश के कारण बिजली कट चुकी थी। टीवी भी नहीं चल रहा था कि कुछ बाहर की खबरें मिले या कुछ मनोरंजन हो पाए। जैसे तैसे करके तीसरा दिन मौसम कुछ साफ हुआ तो सारे बच्चे मानो कैद से आज़ाद हुए। लेकिन पार्क में काफ़ी कीचड़ थी और कई पेड़ भी गिरे हुए थे, इसलिए सारे बच्चे मोहल्ले के रानू दादा के पास उनके बड़े से बरामदे में एकत्रित हुए। रानू दादा को बच्चों से बड़ा प्यार था और वे उन्हें बहुत सी कहानियाँ सुनाते, साथ साथ उनको ज्ञानवर्धक बातें भी बताया करते थे। यानी अपनी कहानियों के माध्यम से बच्चों को वो ज्ञान भी दिया करते थे। सारे बच्चे उनसे खूब घुले मिले थे और उनका बहुत सम्मान किया करते थे। उस दिन छूटते ही कुन्नू ने पहला प्रश्न किया, दादाजी ये अचानक मौसम को क्या हुआ, इतनी बड़ी तबाही कैसे आ गई? दादाजी शांत स्वर में बोले, बेटा Hud Hud के कारण। Hud Hud? सभी बच्चे आश्चर्य से चौंक उठे, भला ये Hud Hud क्या है? तो दादाजी बताते हैं, बेटा वैसे तो ये एक चिड़िया का नाम है जो अरबी भाषा का शब्द है, लेकिन यहाँ बात हो रही है उस तूफान की जिसका नाम Hud Hud रखा गया। Hud Hud, बच्चे कौतूहल से भर उठे, लेकिन दादाजी Hud Hud ही क्यों? यह Hud Hud नाम तो तूफान की भयावहता का पता चलता है। अचानक सवाल पूछा। दादाजी कुन्नू की पीठ ठोकते हुए बोले, बेटे अपने नाम से ही यह तूफान न सिर्फ अपनी भयावहता बल्कि अपनी तारीख, प्रभावित क्षेत्र का नाम और उससे हुए नुकसान, राहत कार्य आदि से संबंधित सारी जानकारियों का संकेत देता है। क्योंकि किसी चीज़ का जब नाम होता है तो उसका नाम लेते ही लोगों को वो सारी बातें याद आ जाती हैं। दादाजी विस्तार से बताते हुए बोले, जैसे भविष्य में तूफानों की चर्चा चलने पर किसी ने Hud Hud का नाम लिया तो सामने वाला तुरंत समझ जाएगा कि यह अक्टूबर 2014 में भारत के आंध्र व उड़ीसा प्रदेश में आए समुद्र तटीय चक्रवाती तूफान की चर्चा कर रहा है, जिसमें कितना जान माल का नुकसान हुआ था और राहत कार्यों की कितनी अच्छी व्यवस्था थी। अरे वाह, बच्चे बोलते, दादाजी यह तो बड़ा अच्छा तरीका है ऐसी बातों को याद रखने का। चुन्नू समझदारी से बोला, लेकिन दादाजी मेरा सवाल तो अब भी वही है कि ये नाम Hud Hud ही क्यों? चुन्नू कुन्नू और कोई नाम क्यों नहीं? कुन्नू अपने सवाल को दोहराते हुए बोला। दादाजी ने हंसते हुए कहा, बेटा ऐसा और अनेक नाम है, जैसे कैटरीना, लहर, हिक्काका, फालिन, बुलबुल और लैरी आदि, पर इसका नामकरण का तरीका सुनिश्चित है। वह बच्चे पूछते हैं, वह कैसे? बच्चों की जिज्ञासा और भी बढ़ती है इसको जानने के लिए। तो दादाजी बोलते हैं, यह सवाल अक्सर बच्चे ही नहीं बड़े भी पूछा करते हैं, इसलिए मुझे विस्तार से बताना पड़ेगा। तो अब दादाजी बताते हैं, सुनो, उन्नीस सौ तिरपन में से पहले ऐसी घटनाओं को तारीख, जगह के नाम और अन्य जानकारी के साथ विस्तार में साझा करना पड़ता था, जिसे याद रखने में काफ़ी सुविधा होती थी। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन में अटलांटिक क्षेत्र के अनेक देशों की एक संधि से हुई, जिसकी मियामी स्थित हरिकेन नेशनल सेंटर ने की थी। इसकी देखरेख जिनेवा स्थित विश्व मौसम संगठन करते थे, लेकिन हिंद महासागर क्षेत्र में इसका प्रारंभ 2004 में हुआ। इस बार भारत की पहल पर आठ तटीय क्षेत्रों ने यह व्यवस्था की, जिनमें बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान, मालदीव, थाईलैंड, श्रीलंका और ओमान शामिल है। इन आठों देशों ने मिलकर अपनी पसंद से तूफानों के नाम सुझाए, जिन्हें सूचीबद्ध कर लिया गया और और उसका उपयोग अंग्रेजी वर्णमाला के क्रमानुसार किया जाता है। यानी कि जो भी ये आठों देशों ने नाम बताया उसको एक सूची के रूप में लिख लिया गया और उसको अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार रखा गया। तो Hud Hud नाम ओनम द्वारा सुझाया गया था, जिसका क्रम ओ से है। इससे पहले आए तूफान का नाम नानुक था, जिसका म्यांमार ने सुझाया था। उससे पहले फालिन आया था, जो थाईलैंड से था। इससे पहले भारतीय नाम लहर भी आ चुका था, उसका नाम क्रमानुसार पाकिस्तान से होगा। भारत में सुझाए अन्य नामों में मेघ, वायु, सागर, अग्नि आदि शामिल हैं। इस प्रकार सदस्य देशों द्वारा सुझाए गए चौंसठ नामों को अब तक सूचीबद्ध किया जा चुका है, यानी कि ये सारे तूफानों के जो नाम हैं सूचीबद्ध रूप से ही रखे गए। एक लंबी सांस भरकर दादाजी ने कहा, तो बच्चों आया कुछ समझ में? बच्चे बोलते हैं, जी दादाजी, यह Hud Hud तो बहुत सारी जानकारी दे गया। तो क्योंकि इस तूफान के कारण ही उन्हें ये पता चल पाया कि किसी भी देश के तूफानों के नाम कैसे रखे जाते हैं। तो बच तो ठीक है बच्चों, अब ये टॉफ़ियाँ खाओ और आज का ज्ञान अपने स्कूल जाकर अन्य सहपाठियों से भी अवश्य बांटना। बच्चे बोलते, जी दादाजी अवश्य। और इस तरह से ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है। तो बच्चों, आप लोगों ने समझा कि आखिर किसी भी चीज़ का नामकरण क्यों ज़रूरी है, क्योंकि उसके कारण हम उसे लंबे समय तक याद रख पाते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा ही नाम है, तो हमारे ही नाम लेने के बाद हमारे बहुत सारी जानकारियाँ आपको आसानी से प्राप्त हो सकती है। उसी प्रकार ये कहानी में भी वैज्ञानिकों ने विज्ञान के तर्क देते हुए बताए हैं। तो आशा करती हूँ कि आप सभी को ये पाठ अवश्य समझ में आया होगा। धन्यवाद।